नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं श्राद्ध पक्ष में 16 दिनों के दौरान जानिए क्या करें और क्या ना करें। हिंदू धर्म में Pitra Paksha अपने पूर्वजों यानी जो परिजन इस धरती पर अब जीवित नहीं है, उनके प्रति श्रद्धा भाव दिखाने का समय होता है। Pitra Paksha में पितरों को तर्पण और पिंडदान का महत्व होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से अश्विनी माह की सर्व पितृ अमावस्या तक 16 दिनों तक श्राद्ध पक्ष चलता है। प्यारे दोस्तों, श्राद्ध पक्ष में आप पूरी श्रद्धा के साथ अपने पितरों को तर्पण करें। मान्यता है कि श्राद्ध पक्ष में पितृलोक से पितृदेव अपने परिजनों से मिलने के लिए धरती पर किसी न किसी रूप में आते हैं और परिजनों के द्वारा भोजन और भाव ग्रहण करते हैं। Pitra Paksha के दौरान पिंडदान, तर्पण और ब्राह्मणों को भोजन करवाया जाता है, जिससे पितृदेव प्रसन्न होते हैं और परिजनों को आशीर्वाद देते हैं। Pitra Paksha के दौरान 16 दिनों तक पितरों का तर्पण, श्राद्ध और पिंडदान किया जाता है। शास्त्रों में माना जाता है कि जो लोग पितृ पक्ष में अपने पूर्वजों का तर्पण और पिंडदान नहीं करते, उन्हें पितृदोष लगने का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं Pitra Paksha के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। Pitra Paksha के दौरान क्या करें? जब भी श्राद्ध पक्ष में अपने परिजनों का पिंडदान या तर्पण जैसा अनुष्ठान किया जाता है, तब इसमें परिवार के किसी बड़े सदस्य को यह क्रिया करनी चाहिए। श्राद्ध पक्ष के दौरान हर दिन सुबह जल्दी स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहनकर पितरों का श्राद्ध दें। पितरों का तर्पण करते समय हाथ में कुश घास से बनी अंगूठी पहनना चाहिए। Pitra Paksha में पितरों को तर्पण के दौरान जौ के आटे, तिल के और चावल से बने पिंड दान का अर्पण करना चाहिए। श्राद्ध पक्ष में हर दिन बने भोजन को सबसे पहले कौवे, गाय और कुत्ते को अर्पित करना चाहिए। मान्यता है पितृदेव ये रूप धारण कर भोज करने आते हैं। कौवे को यम का दूत माना जाता है। Pitra Paksha में ब्राह्मणों को भोजन और दक्षिणा के साथ अग्नि और गरुड़ पुराण का पाठ करवाना चाहिए और Pitra Paksha से संबंधित मंत्रों का जाप करना चाहिए। Pitra Paksha के दौरान क्या ना करें? शास्त्रों में कहा गया है कि Pitra Paksha के दौरान किसी भी तरह का शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इस दौरान न ही किसी तरह का कोई नया सामान खरीदना चाहिए। Pitra Paksha के दौरान मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। Pitra Paksha में बिना जनेऊ धारण करे पितरों का तर्पण नहीं करना चाहिए। श्राद्ध क्रम के लिए काले तिल का उपयोग करना चाहिए। परिवार में आपसी कलह से बचे, ब्रह्मचर्य का पालन करें। इन दिनों स्त्री पुरुष संबंध से बचना चाहिए।
नाखून, बाल एवं दाढ़ी मूछ नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि श्राद्ध पक्ष पितरों को याद करने का समय होता है। यह एक तरह से शोक व्यक्त करने का तरीका है। भौतिक सुख के साधन जैसे स्वर्ण, आभूषण, नए वस्त्र, वाहन, इन दोनों खरीदना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि यह शोक काल होता है। Pitra Paksha के दौरान किसी भी परिस्थिति में झूठ न बोलें और कटु वचन से किसी को दुख न पहुंचाएं। Pitra Paksha के दौरान इस बात का विशेष ध्यान रखें कि घर का कोई भी कोना अंधेरे में न हो। Pitra Paksha में कुल की मर्यादा के विरुद्ध कोई आचरण न करें। वायु पुराण में कहा गया है कि गया में श्राद्ध करने से ब्रह्महत्या, सुरापान, स्वर्ण की चोरी, गुरुपत्नी गमन और उक्त संसर्ग जनित सभी महापातक नष्ट हो जाते हैं। गुरु पुराण के अनुसार मनुष्य की मुक्ति के चार मार्ग ब्रह्म ज्ञान, गया में श्राद्ध, कुरुक्षेत्र में निवास तथा गौशाला में मृत्यु है। जो मनुष्य अपने घर से गया के लिए प्रस्थान करते हैं, गया पहुंचने तक उनका प्रत्येक कदम पितरों के स्वर्गारोहण के लिए सीढ़ी बनता जाता है। Pitra Paksha में गया तीर्थ में जाकर हम पितरों का श्राद्ध तर्पण करके पितृ ऋण से मुक्ति पा जाते हैं, क्योंकि स्वयं भगवान विष्णु पितृ देवता के रूप में गया तीर्थ में निवास करते हैं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।